जहाँ एक तरफ आज का समय ऐसा है कि कई तरह की बीमारियाँ विकराल रूप लेकर के बीमारी का रूप लेती है और उसके बाद उनको कहीं ना कहीं से चिकित्सा की ज़रूरत पड़ती है। ऐसे में कई ऐसे संस्थान भी हैं जो मदद करते आ रहे हैं और कई लोग जो हैं सिर्फ सुर्खियों में रहते हैं, लेकिन कुछ लोग जो मदद करते हैं सुर्खियों में तो होते नहीं हैं, लेकिन दिल से वह सेवा करते हैं और वो एक ऐसा समय तय करते हैं जो कि उनके पूर्वजों में, जैसे कि जो आज इस दुनिया में नहीं है, उनके नाम पर वह सेवा करते हैं। हमारे साथ ऐसे ही कड़ी में हैं पारस जैन जी हैं, अपने माता-पिता के याद में यह ब्लड डोनेट करते हैं पूरे परिवार के साथ। हम बात करेंगे, सर कैसे देखते हैं आपका जो यह इस तरह का भावना है कि जो आपके माता-पिता आज नहीं हैं लेकिन उनके याद में आप ब्लड डोनेट कर रहे हैं?
जाते जाते हमारे पिताजी ने, पिताजी का भी नेत्रदान हुआ था। हमारी माताजी का स्वर्गवास जनवरी में फरवरी में गुवाहाटी में हुआ था और वहाँ भी उनके नेत्रदान हुआ था। तो जब हमारे पिताजी और माताजी जब इस दुनिया से जा रहे हैं और उन्होंने अपने जब सब कुछ छोड़ दिया, उसके बावजूद उन्होंने अपने आप में चार लोगों के जीवन में नई रोशनी पैदा की है, उनको नेत्रदान किया। तो हम लोगों का भी दायित्व बन जाता है कि हम भी इस समाज को, इस देश में कहीं कुछ दे पाएँ जिनसे हमारे को सब कुछ मिल रहा है। तो हम लोगों के मन में आई कि हम लोग रक्तदान एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ पे हमेशा रक्त की कमी रहती है, जिसके कारण हमेशा देखते हैं कुछ न कुछ दुर्घटनाएँ होती हैं और रक्तदान की कमी से लोग, रक्त की कमी से लोग मर जाते हैं। तो हम लोग के बीच ये प्रेरणा थी कि हम लोग रक्तदान करें ताकि लोगों के मन में, लोगों के पास हम लोग ब्लड पहुंचा पाएँ, लोगों को जीवन दान दे पाएँ किसी रूप में। और ये एक प्रेरणा थी, इसी कारण से हम लोग आज रक्तदान करने के लिए यहाँ आए हैं।
साफ तौर पे देखते हैं कि जो लोग नहीं रहते उनके यादों में तो रक्तदान करते ही हैं, लेकिन एक ऐसा काम है जिसको करने के बाद उत्साह महसूस करते हैं, खुशी महसूस करते हैं कि हमने समाज के लिए अच्छा काम किया। ऐसे ही में आज जैन जी की पत्नी, उनका जन्मदिन भी है, तो इस अवसर पर भी उन्होंने रक्तदान किया है, कैसा महसूस करते हैं?
बहुत अच्छा लग रहा है। जब मैं जब ये शुरू शुरू में रक्तदान करते थे तो थोड़ा सा ऐसा लगता था कि पता नहीं किसी तकलीफ़ में आ जाएंगे, लेकिन जब धीरे धीरे जब रक्तदान ये उन्होंने करते रहे ये तो काफ़ी लोग अभी यहीं पर है एक प्रोफेसर है वीमेंस कॉलेज की, उनके दोनों बच्चे जब हुए थे तो वो यहाँ वो ये वहाँ पे उन खड़े होकर के उन्होंने ओ नेगेटिव ब्लड दिया था। तो वो आज भी जब भी मेरे को वो प्रोफेसर मिलती हैं तो गीतांजलि, तो जब भी मेरे को मिलती हैं तो यही कहती हैं कि भाभी आपके भैया की वजह से आज मेरे दोनों बच्चे यहाँ हैं। तो मेरे को बहुत हर्ष होता है, मेरे को बहुत।